विश्व कर्मा पूजा की रात एक हे स्थान पर दो अलग-अलग सरक दुर घटनाओं में एक यूवग घायल एक व्यक्ति की मौत सिलिगुरी से बिहार जाने वाले राष्टे राजमार्ग संख्या 327 पर खोड़ी बारी के 82 के पास घंशीमल जोत इलाके में हुई इस ददनाग सरक घटना से हंगामा मच गया बताया जाता है कि मंगलवार की रात एक यूवग पानी टंकी की ओर से बाइक चला कर जा रहा था तभी नैशनल हाईवे की हालत खराब होने के कारान यूवग दुरघटना ग्रस तो हो गया उसे 82 प्रात्मिक स्वास्ते केंदर पहुँचाया गया घटना की खबर मिलते ही खोड़ी बारी के पानी टंकी चौकी के पुलिस तुरंत मौके पर पहुँची घाल यूवक घोश्पुकुर का रहने वाला बताया जारा है वहीं उसी दिन एक घंटे के अंदर ही वहाँ सरक हाथसे में एक सक्स की मौत हो गई पुलिस का प्रारंबिक अनुमान है कि पहिये की चपेट में आने से व्यक्ति की कुचल कर मौत हो गई हाला कि अभी तक मौत का पता नहीं चल पाया है शव का पहचान पुलिस कर रही है शव को बरामत कर पोस्ट माडम के लिए उतर बंगार मिडिकल कॉलेज वा अस्पताल भीज दिया गया मौत के सिलसलेर में एक संदिक्त को गिरफतार किया गया है पुलिस पुरे घटना की जाच कर रही है क्या आपको सुनने में थोड़ी तकलीफ हो रही है हम जानते हैं कि सुनना कितना जरूरी है तो चलिए श्रबनी हीरिंग एट में आपका स्वागत है जहां हम सुनने की ताकत वापस लाएंगे हमारी मॉडर्न लैब में हम आपके कानों की जाच करेंगे और सही सही सलाह देंगे और अच्छी बात ये है कि अब श्रबनी हीरिंग एड सिली गुडी में भी खुल गया है तो आईए सही हीरिंग मशीन लगाए वो भी पूरी जाच परक के बाद श्रबनी हीरिंग एड सुनने की नई उम्मीद हमारा पता द्वारिका रुक्मनी प्लाजा पहली मंजिल बागा जतीन रोड सिली गुडी मुनिसिपल कार्पोरेशन के सामने फॉन करें